abhishek bachchan. जी हाँ, बच्चन परिवार के वो चिराग जो हमेशा ही सुर्खियों में बने रहते हैं। abhishek bachchan और ऐश्वर्या राय का रिश्ता पिछले कुछ सालों से गलत कारणों की वजह से ही चर्चाओं में बना हुआ है। इस जोड़ी को एक समय पावर कपल के रूप में जाना जाता था, लेकिन अब कोई रिपोर्ट से पता भी चलता है कि ये जोड़ी अलग होने की ओर अपना कदम बढ़ा रही है। इंटरनेट पर कई कारणों की वजह से चर्चा हो रही है, जो जया बच्चन और श्वेता बच्चन को इनके अलग होने का कारण मानते हैं। इन सब के बीच abhishek bachchan ने अपनी ही बेटी आराध्या को बर्थडे विश भी नहीं किया है। जी हाँ, कथित तौर पर ऐश्वर्या राय और abhishek bachchan अपनी बेटी आराध्या की भलाई के कारण कानूनी रूप से अलग नहीं हो रहे हैं। जी हाँ, 16 नवंबर को आराध्या ने अपना बर्थडे मनाया था, लेकिन दोनों ने सोशल मीडिया पर उनके लिए कुछ भी पोस्ट नहीं किया। ना ही बच्चन परिवार की तरफ से किसी भी सदस्य ने अपनी लाडली आराध्या को जन्मदिन की बधाई दी। एक वायरल वीडियो में ऐश्वर्या अपनी बेटी आराध्या के जन्मदिन को बड़े उत्साह के साथ मनाती हुई नजर आ रही हैं। वो अपने जन्मदिन का केक काटने के लिए तैयार हो रही हैं। उसके सभी दोस्त उसके साथ खड़े हैं। वीडियो में जया बच्चन भी कुछ दूरी पर खड़ी नजर आ रही हैं, जबकि abhishek bachchan और आराध्या के ठीक पीछे खड़े हैं। पता तो चले इसी के साथ जहां वीडियो इंटरनेट पे वायरल हो रहा है, वहीं इस कपल के फैंस इस बात से खुश हैं कि अभिषेक और ऐश्वर्या ने अपनी बेटी के खातिर सुलह कर ली है। लेकिन दिक्कत यह है कि ये वीडियो काफी पुराना है। फिलहाल दोनों की ओर से अपनी बेटी के बर्थडे को लेकर कोई भी ऑफिशियल या फिर ऑफिशियल वीडियो या फिर पोस्ट नहीं किया गया है। इसी के साथ बताते चले कि abhishek bachchan हमेशा ही अपनी निजी जिंदगी को लेकर काफी चुप्पी साधे रहते हैं। हालांकि जब जन्मदिन की बात आती है तो वो सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव हो जाते हैं। वो अपने लोगों को उनके खास दिन पर शुभकामनाएं देते हैं। यहाँ तक कि उन्होंने अपनी भतीजी नव्या नवेली नंदा को भी जन्मदिन की शुभकामनाएं देते हुए पोस्ट भी शेयर किया था, लेकिन बेटी ने कुछ भी नहीं कहा और न ही बेटी के लिए उन्होंने कोई भी पोस्ट लिखा है। तो आखिर क्या चल रहा है बच्चन परिवार में? आखिर क्यों पिता abhishek bachchan ने ही नहीं किया है अपनी ही बेटी को बर्थडे विश? बताते चले कि एक वक्त था जब abhishek bachchan और ऐश्वर्या राय बॉलीवुड के पावर कपल में से एक थे, लेकिन बीते कुछ समय से दोनों अलग होने की खबरों को लेकर लगातार सुर्खियों में हैं। सोशल मीडिया पर भी लोग तरह-तरह की कयासबाजी लगा रहे हैं। हाल ही में अभिषेक और ऐश्वर्या की बेटी आराध्या का 13वां जन्मदिन था, लेकिन इस खास मौके पर भी abhishek bachchan ने उन्हें बर्थडे विश नहीं किया।
यहाँ तक कि ऐश्वर्या ने भी अपनी बेटी के लिए कोई पोस्ट शेयर नहीं किया। इस बीच एक वीडियो काफ़ी वायरल हो रहा है जिसमें आराध्या का अच्छे से बर्थडे सेलिब्रेट किया गया है। वीडियो में ये देखा जा सकता है कि ऐश्वर्या अपनी बेटी आराध्या का जन्मदिन सेलिब्रेट कर रही हैं। वो अपनी लाडली के लिए टेबल में रखे बर्थडे केक को काफ़ी अच्छे से रख रही हैं। इस खास मौके पर आराध्या के दोस्त साथ में खड़े हैं। वहीं abhishek bachchan अपनी आराध्या के पीछे ही खड़े हुए दिखे, लेकिन दादी जया बच्चन काफ़ी थोड़ा सा दूर नजर आई। जैसे ही वीडियो ऑनलाइन सामने आया, फैंस के कमेंट्स की बाढ़ आ गई। उन्होंने सवाल पूछने शुरू कर दिए। कई लोग ये जानने के लिए उत्सुक थे कि क्या ऐश्वर्या और अभिषेक ने इस साल अपनी बेटी का जन्मदिन एक साथ मनाया है। एक फैन ने पूछा, क्या इस बार उन्होंने इसे एक साथ मनाया? अन्य यूजर ने कमेंट करके लिखा, क्या वो अभी भी साथ हैं? लेकिन सच्चाई ये है कि aaradhya bachchan के बर्थडे का जो वीडियो है वो काफी पुराना है। बता दें कि अनंत अंबानी और राधिका मर्चेंट की शादी के बाद से ही अभिषेक और ऐश्वर्या के रिश्ते को लेकर सवाल पूछे जा रहे हैं। सोशल मीडिया पर फैंस ये कयास लगा रहे हैं कि दोनों अब अलग हो चुके हैं। वहीं कुछ का कहना है कि जया बच्चन और उनकी बेटी श्वेता बच्चन की वजह से दोनों के बीच में दूरियां आ गई हैं। हालांकि तलाक की अफवाहों के बीच अभिषेक और ऐश्वर्या ने चुप्पी साधी हुई है। इसी बीच एक और खबर भी सामने आ रही है। दरअसल कहा यह जा रहा है कि अभिषेक और निमृत कौर एक दूसरे को डेट कर रहे हैं। हालांकि क्या है सच ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन इसी बीच हिंदी फिल्म इंडस्ट्री की सबसे खूबसूरत और टैलेंटेड एक्ट्रेसेस में से एक ऐश्वर्या राय का भी जन्मदिन हाल ही में बीता। उन्होंने इस साल भी अपना इक्यानवां जन्मदिन मनाया। जहां एक और एक्ट्रेस के फैंस ने उन्हें शुभकामनाएं दी, तो वहीं दूसरी ओर पति अभिषेक और उनके ससुराल पक्ष से किसी ने भी एक्ट्रेस को भी सोशल मीडिया पर बर्थडे विश नहीं किया था। हर साल abhishek bachchan सोशल मीडिया पर ऐश्वर्या के बर्थडे पोस्ट डालते हैं, लेकिन इस साल ऐसा नहीं हुआ। इस बीच नेटिजन्स ने ऐश्वर्या के लिए amitabh bachchan की ओर से किए गए पुराने पोस्ट के स्क्रीनशॉट शेयर करके रिएक्ट किया और बच्चन फैमिली को लेकर कयास लगाए कि क्या सब कुछ ठीक चल रहा है। amitabh bachchan सोशल मीडिया पर काफ़ी एक्टिव रहते हैं, लेकिन उन्होंने किसी भी हैंडल से ऐश्वर्या को बर्थडे विश नहीं किया। ऐसे में नेटिजन्स ने उनके 2010 के पुराने पोस्ट खोज निकाले, जिनमें उन्होंने ऐश्वर्या को शुभकामनाएं देने वालों को शुक्रिया अदा किया। इतना ही नहीं, बिग बी ने बहू ऐश्वर्या के बर्थडे पर सीधे और सिंपल तरीके से किए गए सेलिब्रेशन को लेकर भी पोस्ट किया था। पोस्ट के फॉलोअप पोस्ट में अमिताभ ने लिखा था कि बहू के जन्मदिन के मौके पर फैमिली डिनर किया गया और उन्हें इस दिन के बारे में ये चीज़ अच्छी लगी। अब अमिताभ ने इन सारे पुराने ट्वीट्स का स्क्रीनशॉट शेयर करके नेटिजन्स के इस बारे में बात कर रहे हैं कि एक्ट्रेस और उनके ससुराल वालों के बीच सब कुछ सही नहीं चल रहा है। अब amitabh bachchan के इन सारे पुराने ट्वीट्स का स्क्रीनशॉट शेयर करके नेटिजन्स इस बारे में बात कर रहे हैं कि एक्ट्रेस और उनके ससुराल वालों के बीच सब कुछ सही नहीं चल रहा है।
एक यूजर ने लिखा, समय कैसे निकल जाता है? तो वहीं दूसरे यूजर ने लिखा, abhishek bachchan का पिछले साल का पोस्ट स्क्रीन गैप डालकर लिखा है, भाई इस बार क्यों नहीं किया विश? बता दें, पिछले काफी समय से abhishek bachchan और निमृत कौर के बीच अफेयर को लेकर अफवाहें जोरों पर हैं। कई यूजर्स दावा कर रहे हैं कि अभिषेक और ऐश्वर्या के बीच सब कुछ ठीक नहीं है। हालांकि इसमें कितना सच है और कितना झूठ, ये तो आने वाला समय बताएगा। लेकिन इन अफवाहों के जोर पकड़ने के बाद ही ऐश्वर्या राय के बर्थडे पर बच्चन फैमिली की तरफ से कोई भी विश न आने की वजह से नेटिजन्स के बीच में वो चीज चर्चाओं में दोबारा से आ गई है। बताते चले, इसी के साथ एक और खबर भी आ गई है। साथ ही साथ कई लोगों ने भी ऐश्वर्या के बर्थडे पर उन्हें शुभकामनाएं दी थी। दरअसल एक्ट्रेस ऐश्वर्या राय abhishek bachchan के साथ अपने रिश्तों को लेकर हमेशा से सुर्खियां बटोर रही हैं। लोगों का दावा किया जा रहा है कि शादी के सत्रह साल बाद इनका तलाक हो रहा है और इन बातों पर अटकलें और तेज हो गई जब आराध्या की मां ने एक नवंबर को अपना इक्यानवां जन्मदिन मनाया और बच्चन परिवार के किसी सदस्य ने उन्हें शुभकामनाएं नहीं दी, जिससे लोगों ने ये माना कि अब तो इनके बीच पक्का सब कुछ खत्म हो गया। सोशल मीडिया पर भी तमाम तरह की कमेंटबाजी शुरू हो गई। ऐश्वर्या राय ने अपने इंस्टाग्राम पर छह महीने बाद अक्टूबर महीने में एक पोस्ट किया था जिसमें amitabh bachchan और aaradhya bachchan नजर आए। इसमें उन्होंने ससुर को जन्मदिन की शुभकामनाएं दी थी, मगर जब एक नवंबर को एक्ट्रेस का बर्थडे आया तो किसी ने भी सोशल मीडिया पर उन्हें विश तक नहीं किया। यहाँ तक कि हर साल की तरह बधाई भी नहीं दी गई। अमिताभ ने दिवाली से जुड़ा पोस्ट किया, लेकिन मगर बहू रानी के लिए कुछ भी नहीं किया। वहीं पतिदेव abhishek bachchan भी इस साल पत्नी के लिए कुछ नहीं बोले। अब ये सब देखने के बाद इंटरनेट यूजर्स की हैरानी हुई कि क्या वाकई कपल के बीच अनबन है, उनके बीच समस्या है, क्योंकि सिर्फ अभिषेक ही नहीं बल्कि ऐश्वर्या के ससुर amitabh bachchan, ननद श्वेता बच्चन, उनकी बेटी नव्या नवेली नंदा ने भी एक्ट्रेस के जन्मदिन पर उनके लिए कोई पोस्ट शेयर नहीं किया। फिलहाल उस पर आपकी क्या कुछ राय है, कमेंट के जरिए हमें जरूर अपडेट करें। ऐसी तमाम लेटेस्ट अपडेट जानने के लिए जुड़े रहें हमारे साथ और देखते रहें next9life।